उस काली सुन्सान रात में कई सालों से बंद पड़े और भूतिया घोशित हो चुके उस अस्पताल में भारी हलचल थी बाहर कुत्तों का शूर माहौल को खौफनाज बना गाता उस बंद पड़े अस्पताल के अपरेशन थेटर में एक चुडैल की डिलिवरी हो रहे थी उसके आसपास बहुत सारी भयानक चुडैली खड़ी थी अपरेशन थेटर के बैट के नीचे भी कुछ चुडैले बैठी थी और वे चुडैले जलती हुई आग के सामने कोई मंत्र बुदबुदा रही थी जिस चुडैल की डिलिवरी होने वाली होती थी उसकी आँखे अंगारे की तरह लाल थी उसे दर्द तो बहुत हो रहा था लेकिन उसने अपने दर्द को दबा रखा था इस दर्द के उस पार मुक्ती होगी मुक्ती कुछ तेर बाद अचालक से जलती हुई आग बुच गए उसके बाद वो सारी चुडैले जिस चुडैल की डिलिवरी हो रही थी उसके आगे खड़ी हो गए बाहर कुट्यों के भौखने का शोर और भी बूगया था लेकिन फिर सब कुछ खामोश हो गया और एक बच्ची के रोने की आवाज आने लगी मुक्ती आ गए मुक्ती बेहन आ गए मुक्ती तेरी बेटी आ गए मेरी बेटी मुक्ती रोना तुम ही नहीं, किसी और को है इस घटना के कुछ दिनों के बाद की बाद है रात के साड़ी क्यारब बच रहे थे माया गंश में रहने वाला सूरिया अपनी कार से उस उनसान सड़क के रास्ते अपने घर बापस लोट रहा था सूरिया नहीं काफी देर तक हलो हलो किया लेकिन दूसरी ओर से कोई जवाब नहीं मिला गुस्से में उसने फोन काट दिया अरे अजीब पागल लोग हैं अरे बात नहीं करनी तो फोन क्यों करते हैं तब ही अचानक फिर से उसके फोन की घंटी बचने लगे इस बार भी स्क्रीन पर अन्नोन कॉलिंग की लिखा रहा था उसने फोन नहीं उठाया लेकिन लगातार तीन बार जब फोन आया तो उसने गुस्से में फोन उठा लिया और चिलाते हुँ बोला इस बार किसी छोटी बच्ची के हस्ते की आवास फोन पर आती है और फिर एक औरत की खौफनाक आवास उसके कानों से टकराती है सूरिया इस धर्ती पर तेरे दिन पूरे हो गए तुझे तरपा-तरपा कर मारने वाली ने जन्म ले लिया है कौँन बोल रहा है? ये क्या मजाक है भी? मजाक नहीं मौत तुझे तरपा-तरपा कर मारा जाएगा तुब बचे का नए वो जन्म ले चुकी है सूरिया उस औरत की आवास इतना डर गया कि उसे पता ही नहीं चला कि उसने रेड लाइट जम्प कर दिये और उसकी कार की किसी दूसरे की कार से जोड़दार टकपर हो गया उस कार को एक लेड़ी चला रहे थी और वो पूरी तरह से घायल हो गय थी उसके चहरे से खोन निकल रहा था और वो सड़क पर गिरी हुई तड़प रही थी उसका चहरा काफी भयानक लग रहा था अगर मैं यहां रुका तो खामखाब भश जाओंगा मुझे यहां से भाग जाना चाहिए रात काफी हो गई थी इसलिए सड़क लगभक सुनसान हो गई थी सूरिया ने कार पीछे गुमाई और फिर तेज रफदार में वहां से निकल गया लेकिन तब ही उसे एहसास हुआ कि उसकी कार की पिछली सीट पर कोई बैठा हुआ है उसने गाड़ी के शीशे में जो देखा उसे देखकर उसकी चीख निकल गई अरे ये ये तो वही औरत है जिसका एक्सिडेंट मेरी काड़ी से हो गया था ये ये यहां कैसे आई तुझे तरपा तरपा कर मारने वारी जनम ले चुकी है तूप पचेगा नहीं ये कहकर वो औरत वहां से गाइब हो गई ये देखकर सूरिया के दिल की धरकने जोर-जोर से धरकने लगी कौन थी वो और आई और उसने भी सेम वही बात कहीं जो मुझे फोन पर किसी औरत ने गाई थी क्या हो सकता है? क्या हो सकता है इन दोन बातों का किनेक्शन? सूरिया अपने अपार्टमेंट पहुच गया था लेकिन रास्ते में हुई घटना अब भी उसकी आखों के आगे घूम रही थी वो लिफ्ट में गया और अपने फ्लोर का नंबर आठ तबाया लिफ्ट धीरे धीरे उपर जा रही थी तब ही लिफ्ट की दिवारों से खोन निकलने लगा और उस खोन से लिफ्ट की दिवारों पर कुछ लिखा जाने लगा अरे अरे ये क्या हो रहा है लिफ्ट के अंदर खोन कहा सा आ गया और ये ये क्या लिखा है और ये क्या लिखा हुआ है इन दिवारों पर जब सूरिया ने लिफ्ट की दीवारों पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसका दम फूलने लगा उसके हाथ पैर कापने लगे लिफ्ट की दीवार पर लिखा था सूरिया इस धर्ती पर तेरे दिन पूरे हो गए है तुझे तरपा तरपा कर मारने वाली ने जनम ले लिया है सूरिया लिफ्ट से निकल कर सीडियों से भागता हूँ अपने घर पहुँचा और जोर जोर से दर्वाजा खटखटाने लगा दर्वाजा उसकी मा ने खुला उसकी चेहरे का उड़ा रंग और इस तरह की बाते सुनकर उसकी मा सुनैना देवी भी घबरा गई उसकी बेहन कामीनी भी कमरे के अंदर से बाहर आई हरे किसका जनम हो गया है कौन तुम्हे मारना चाहता है क्या हूँ अब भया ये सब तुम क्या बोल रहे हो सुर्या को समझ नहीं आ रहा था कि खून से लिखी वोलाईने अचानक कहा गाइब हो गए अपनी मा और बेहन के साथ वो घर के अंदर आ गया वो खाना खाकर बिस्तर पर चला तो गया लेकिन उसके मन का डर नहीं गया उसे नीन नहीं आ रही थी इसलिए वो मुबाइल चला कर यूट्यूब पर वीडियो देखने लगा लेकिन तभी मुबाइल की स्क्रीन एकदम से काली हो गई और एक खौफनाक चहरा उस पर उभरा और उसने कहा कि अचानक उस कमरे में एक छोटी सी बच्ची घुटनों के बल चलती हुई वहाँ दिखाई दी सूर्या की नजर जब उस पर गई तो उसके बाद वो बच्ची हवा में उड़ने लगी और अचानक वहाँ एक चुडैल प्रकट हो गई उस चुडैल को देखकर सूर्या के मूँ से चीक निकल गई आरती तुम उसके बाद वो चुडैल सोड़ सोड़ से हसने लगी और उसने कहा सूर्या तुझे मारने वाली जन्म ले चुकी है वो तुझे तरपा तरपा कर मारेगी उसके बाद वो चोटी सी बच्ची सूर्या के गले पर चड़ गए और उसकी गर्दन में अपने दाद कड़ा दिये सूर्या दर्द के मारे चिल्ला उठा उसकी चीक की आवाज सुनकर कामिनी और सुनैना भागते हुए उसके कमरे में आये और कमरे का नजारा देख कर उनकी भी चीक निकल गई तुम दोनों भी आगे इसके बाद तुम दोनों की मौत भी लिखी है तुम दोनों को मारने वाली भी पैदा हो चूगी है उस चुड़ेल को देखकर कामिनी और सुनैना भी चौक गए अर्थी अर्थी तुम इस बीच उस शुडैल बच्ची ने सूरिया को मार डाला और उसके बाद वो कामिनी की गरदन पर चड़ गए तुम सब को मार दूँगी तुम सब को मैं मार दूँगी सब को जिस तरह से तुमने मेरी मिर्दोष मा को मारा था अरे-अरे छोड़ो छोड़ı मुझे, मा मुझे बचाओ इसके नुकीले दात मुझे चुप रहे है तुम लोगों को आज कोई नहीं बचा सकता कोई नहीं अरे, तुम लोगों ने मेरी मा को करेंट लगा कर इसलिए मार दिया क्योंकि वो मुझे यानी एक लड़की को जनम देने वाली थी मेरी मा के लाक मना करने के बाद भी तुम लोगों ने उसका टेस्ट करवाया और जब पता लगा कि मैं कोक में हूँ तो साजिश के तहट मेरी मा को मा डाला और उसकी हत्या को दुरगटना साबित कर दिया अरे तुम जैसे राक्षसों को जीने का कोई हक नहीं कोई हक नहीं चुडैल की बेटी कामीनी के गले में दाद कड़ा कर उसे भी मार देती है सुनैना देवी ने ये देखा तो वो हाथ जोड़कर उस बच्ची से माफी मागने लगी अरे मुझसे गलती हो गई माफ कर दो माफ कर दो मुझे तुम्हें माफ कर दो अरे तुम लोग समाज में इंसान की तरह रहते तो हो लेकिन सच कहूं तुम लोग इंसान हो ही नहीं तुम लग वो राक्षस हो जिन्नोंने इंसान के वेश में जन्म लिया है। उसके बाद चुडैल और उसकी बेटी सुनैना देवी के बाल पकर कर उसी भूतिया अस्पताल में ले जाती है। जहां उस बच्ची का जन्म हुआ था। उसके बाद वो सुनैना देवी को वहाँ चुडैलों के जुन्ड के पास छोड़ देती है। सारी चुडैले सुनैना की बोटी बोटी नोच कर उसे जान से मार देती है। ये कहानी है जमालपुर में रहने वाले राजकुमार और उसकी साथ साल की बेटी सुगंधा की राजकुमार अपनी बेटी को जान से भी जादा प्यार करता है सुगंधा भी अपने पापा की बिना नहीं रह सकती है हर दिन की तरह राजकुमार ओफिस से आकर सुगंधा के साथ बालकरी में बैठा है और उससे बाते कर रहा है वे दोनों आसमान की ओर देख रहे हैं पापा वो जो उपर आसमान में सबसे चमकीला तारा है वही मा है न मेरी हाँ बेटा वही तुम्हारी मा है दिव्या नाम है तुम्हारी मा का वो इतनी उपर क्या कर रही है पापा वो रोज ये देखती है कि कहीं उसकी बेटी को कोई तकलीफ तो नहीं है कोई उसे परिशान तो नहीं कर रहा पर पापा, मा तो ये काम यहां रेकर भी कर सकती थी न? उसकी बातों को सुनकर राजकुमार की आँखों में आँसु आ गए, लेकिन उसने जट से पोच लिया पापा, मैंने उन्हें कभी देखा नहीं, फिर भी उन्हें मेरी इतनी चिंता है, वो इतना प्यार क्यों करती है मुझे? मा ऐसी ही होती है बेटा, वो रहे या ना रहे, पर कभी अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़ती, कभी नहीं छोड़ती, किसी भी परिस्थिती में, किसी भी हालत में, अब अपने पापा से बातें ही करती रहोगी या उन्हें थोड़ा टाइम दोगी, ताकि वो किजन मे जाकर अपनी प्यारी सी बेटी के लिए आलू के गर्मा गर्म पराठे बना सकें पराठे? हाँ पापा, जोरों की भूख लगी है मुझे आप बनाएए पराठे, मैं यही मा से बाते करती हूँ उसकी बातों को सुनकर राजकुमार ने सुगंधा को गले से लगा लिया राजकुमार किचन में चला गया और सुगंधा वहीं बालकनी में बैठी रही यह कहकर पता नहीं उसे क्या हुआ, उसने अपनी बाहें खोले लेकिन उसका पैर फिसल गया और उन्नीस्वी मन्जिल की अपनी बालकनी से वो नीचे गिर ने थी उसने उस समय अपने पापा को जोर से आवाज लगाई पापा, पापा मुझे बचाओ, पापा मुझे बचाओ राजकुमार में जैसे ही अपनी बेटी की आवाज सुनी, वो भागा भागा बाहर आया और उसने अपनी बेटी को नीचे गिरते देखा उसके बाद पता नहीं क्या हुआ, वो भी नीचे पूद गया और अपनी बेटी को हवा में ही लपक लिया पापा, पापा आपने पापा को आश्चरे से देख रही थी और राजकुमार मुस्कुराते हुए सुगंधा को देख रहा था पूरे शेहर में इस घटना की चर्चा हो रही थी सभी बाप बेटी के इस प्यार के बारे में बाते कर रहे थे अगले दून पापा आप कहते हैं कि मा मुझे बहुत प्यार करती है लेकिन आप गलत हैं इस दुनिया में सबसे अधिक प्यार आप मुझे करते हैं तभी तो अपनी जान की परवा किये बिना आपने उननिस्वी मन्जिल से मेरे लिए छहलांग लगा दी उसकी बातों को सुनकर राजकुमार की आँखों में आसु आ गए और वो अपनी बेटी से पुरानी बात बताने लगा आज मैं तुम्हें तुम्हारी मा की एक बात बताता हूँ साथ साल पहले जब सुगंधा को जन्म देने का वक्त आया तब राजकुमार की पतनी दिव्या के मन में अजीब सी बेचैनी उठ रही वो बार-बार अपने पती से कहती राजकुमार पता नहीं आजकेल मेरे मन में एक डर सा बैठ गया है डर? कैसा डर दिव्या? मालो डिलिव्या के समय अगर मुझे कुछ हो गया तो मैं अपने अंदर पल रही ननी सी जान को कैसे प्यार करूँगी? ये तुम कैसी बाताय कर रही हो दिव्या? भला तुम्हें कुछ क्यों होगा? देखना हम दोनों मिलके अपनी होने वाली संतान को प्यार देंगे बहुत सारा प्यार धीरे धीरे दिव्या की डिलिव्या का समय नस्दीक आ गया उसे अस्पताल में भरती कराये गया और उस राद डिलिव्या के समय सब कुछ कर बन हो गया वो दर्ब से चीक रही थी डॉक्टरों के चेक अप के बाद सब कुछ क्रिटिकल हो चुका था अगर औजार के जरीए वो अपने अंदर पल रहे बच्चे को खत्म करवा सके तो मुम्किन है कि उसकी जान बचाई जा सके ये बात सुनकर दिव्या को ऐसा लगा बिना देर की ऑपरेशन किया गया और जैसे ही बच्चे को बाहर निकाला गया सब शान्त हो गया दिव्या के बगल में उसकी नवजात बच्ची भी खामोश पड़ी थी और दिव्या भी दोनों की सांसे ने चल रही थी दोनों की मौत हो चुकी थी राजकुमार की आँखें आस्वों में तैर रही थी वो गहरे सदमे में था उस समय उसे ये तक ना पता था कि अब वो दिव्या का पती है या इसमरिद बच्ची का पिता मा और बेटी दोनों की सांसे थमी हो थी आखरी निर्ने सब कुछ बदर चुका था पर तब तक राजकुमार ने अपनी पत्नी को आखरी विदाई देने के लिए और उसके मुह को हटाने के लिए उसका हाथ न छोड़ा और जैसे ही उसने उसका हाथ छोड़ा दिव्या का हाथ उस शांत पड़ी बच्ची पर बिजली की तरह गिरा और वो जोड़ से रोने लगी सभी को आश्वेरे हुआ कि आखर वो मरी बच्ची जीवित कैसे हो गए पापा मेरी माम उससे इतना प्यार करती थी वो भी बिना मुझे देखे हुए इतना बड़ा निरने ले लिया दिव्या अपनी बच्ची को बहुत प्यार करती थी वो हमेशा उसके आसपास ही रहती उसे बिना बताए और बिना दिखे उस दिन जैसे इत दिव्या नीचे गिरने लगी उससे रहा नहीं गया उसकी आत्मा राजकुमार के शरीर में प्रवेश कर गई और उसने उसकी जान बचा लिए इस तरह तेरी माने फिर से एक बार तुझे बचा लिया मेरी बच्ची एक बार फिर से तुझे बचा लिया अपने पापा की बात सुनकर दिव्या की आंखे भर आई वो आस्मान में उस्तारिक योर देखने लगी और उसे दूर से ही गले लगा लिया तब ही सुगंधा को भी एहसास हुआ कि किसी ने उसे भी जोर से गले लगा लिया है हलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी कहानिया देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और हाँ, बेल आइकोन पर प्लिक करना मत भूलेगा